Good morning students, how are you? I hope you all are fine. Students, take out your English book, chapter number 3. Students, हमने last time पढ़ा था, chapter number 3, Helpful Friends. तो हमने Helpful Friends में part 1 complete कर लिया था, I hope you understood the part 1. तो students, आज हम, हमने देखा था, part 1 में कि Molly and David school जा रहे हैं और आपस में बाते कर रहे हैं, ठीके? आज हम उसे next पढ़ेंगे, page number 90 खोलें सब अपनी book में, जल्दी से चलिए. तो start करते हैं आज का part number 2, chapter number 3 में part 2, ठीके students, चलिए. Molly and David reach the school. Molly and David school पहुँच गए हैं, तो बचो reach का मीनिंग क्या होता है? reach का मीनिंग होता है, पहुच ना. The bell rings and the children run to their classes. बच्चे घंटी बजने पर bell rings, घंटी बजने पर run to their classes, अपनी class में दोड़ते हुएं जाते हैं. The children come in the class. Teacher कक्षा में आती हैं. All the children stand up. सभी बच्चे, all the children stand up. Stand up का मीनिंग होता है, खड़े हो जाना. At their places, अपनी इस्थानों पर to greet her. उनका स्वागत करने के लिए खड़े हो जाते हैं. All the children stand up. At their places to greet her. सभी बच्चे अपनी इस्थानों पर खड़े हो जाते हैं. उनका स्वागत करने के लिए. किसका स्वागत करें? बच्चे टीचर का. टीचर क्लास में आईए ना. खड़े होते हैं ना. Good morning मिश करते हैं. चलिए. टीचर. अब टीचर बोलती कक्षा में आकर. क्लास में आकर टीचर क्या बोलती है? Children, do you have your notebooks? Children, बच्चों, क्या आपके पास अपनी कॉपी किताब हैं? Notebooks कॉपियां हैं? Children, अब बच्चे बोलते हैं. Yes, teacher. हाँ, ध्यापप. हाँ, teacher. अब टीचर बोलती है. Take out your notebooks, pencils and erasers. Take out, निकालिए. Take out, निकालिए your notebooks, अपनी कॉपियां, pencils and erasers. अपनी कॉपी, pencil, erasers, निकालिए. कौन बोल रहा हैं, बच्चों, ये? Teacher बोल रहा है, Molly. Molly to David. Molly, डेविट से कहता है. Do you have an eraser? क्या आपके पास एक eraser है? अब डेविट उसको answer करता है, David. Yes, हाँ, I have. जहाँ, बच्चों, एक कॉमा होता है, वहाँ, H और A लिखा होता है. Yes, I have. Molly, अब Molly कहता है, would you like to share it with me? या आप मेरे साथ share करोगे eraser? I have lost mine. क्योंकि मेरी eraser खो गई है. कौन कह रहा है, ये? Molly कह रहा है, डेविट से. क्या आप अपनी eraser, क्या आप अपनी eraser मुझसे share करेंगे? क्योंकि मेरी को गई है. Share means क्या होता है, students? आपस में बातना, किसी चीज़ को share करना. और lost means क्या होता है? L-O-S-T, lost. Lost means होता है, क्योंकि मेरी को गई है. Students, David. David, yes, haa, sure, क्यों नहीं? Sure means क्यों नहीं? Molly and David note down the interesting facts. बच्चों, interesting facts का mean क्या होता है? मजीदार, chat party, मजीदार. Molly and David note down interesting facts about ostrich, bird. बच्चों, ostrich क्या होता है? शेतर मुख देखा होगा ना, अपनी बुक्स में picture. उसे बोलता है, बड़ा से जानवर होता है. इसको पक्षी होता है, ostrich, bird. बच्चों, ब्लेक बॉर्ड. Molly and David note down the interesting facts about ostrich, bird. बच्चों, ब्लेक बॉर्ड. Molly and David उतारते हैं, interesting facts. वजेदार तक्थियद, about के बारे में, ostrich, bird. ostrich, bird के, ब्लेक बॉर्ड से मीज़, Molly and David Blackboard से interesting facts उतारते हैं ओके स्ट्रेंट्स ज्यादर के लिए आरे आगे चलते हैं They have fun while learning Learning का मिन्स क्या होता है स्ट्रेंट सीखना क्या होता है learning का मिनिंग सीखना अम स्कूल सीखने आते हैं न learning करने आते हैं They have fun while learning लोने बहुत मज़े किये learning सीखते हुए Indie school स्कूल में ने स्कूल में सीखते हुए बहुत मज़े किये Both friends have enjoyed the day दोनों दोस्तों ने have enjoyed the day अपने दिन का आनन लिया स्ट्रेंट्स आपको यहाँ part two complete होता है और आपको यहाँ chapter भी end हो जाता है तो students आपको करना क्या है आपको इसकी अच्छे से rating करनी है वीडियो देखिए बार बार और देखिए किस चीज़ का क्या मिनीगह किस words का क्या मिनीगह Okay students आपको क्या करना है जो underline मेंने word करें उनके meaning याद करनी है और spelling याद करनी है Okay students अच्छे से इसको बार-बार आज को आपको रिटिन हम वक नहीं दिया जा रहा है आज आपको इसकी वीजियो देखनी है और इसको लांज करना है वाज मिनिंग को ओके सुदेंट्स तो चलिए आज का आपकी वीजियो हैं कम्प्लीट होती है तो अब आए आपके साथ जाए और आए बेट वीजियो नेए वीजियो झाज करूए जा थैंक यू